मोदी सरकार की मुश्किलें विपक्ष ने तो पहले से ही बढ़ा रखी हैं और अब उसके अपने भी इस मुसीबत को बढ़ाने में लगे हुए हैं और इसमें सबसे ऊपर नाम है हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar का। किसानों के आंदोलन के चलते पहले ही हरियाणा में बीजेपी के लिए मुश्किलें हैं और ऐसे में हरियाणा सरकार के उल जलूल बयान रोज नई दिक्कत पैदा कर देते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही सीएम खट्टर के एक बयान से किसानों में आक्रोश पैदा हो गया था, जिस पर अब सीएम को माफी मांगनी पड़ गई है।
हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar पिछले कुछ दिनों से अपनी टिप्पणियों और बयान के चलते सुर्खियों में बने हुए हैं। दरअसल कुछ दिन पहले उन्होंने किसानों को लेकर कुछ ऐसा कह डाला जिसके बाद वो विपक्ष और किसानों के निशाने पर आ गए थे। उनके बयान से किसान नाराज हो गए और किसानों की नाराजगी इतनी ज्यादा बढ़ गई कि मुख्यमंत्री को अपने बयान पर माफी मांगनी पड़ रही है। दरअसल कुछ दिनों पहले खट्टर ने बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा था, किसानों को तुम भी जवाब दो, देख लेंगे। उत्तर और पश्चिम हरियाणा में, दक्षिण हरियाणा में यह समस्या ज्यादा नहीं है, लेकिन उत्तर पश्चिम हरियाणा के हर जिले में अपने 500 या 700 किसान या फिर 1000 लोग खड़े करो, उनको वॉलेंटियर बनाओ, उठा लो डंडा। जब डंडे उठाओगे तो जेल जाने की परवाह मत करो, दो चार महीने रह आओगे तो बड़े लीडर अपने आप बन जाओगे। लेकिन खट्टर का ये बयान सार्वजनिक होने के बाद से किसानों का गुस्सा बढ़ गया और किसान खट्टर से माफी की मांग कर रहे थे। विपक्ष भी इस मामले में हरियाणा के मुख्यमंत्री को घेर रहा था। सवाल पूछा जा रहा था कि क्या किसी राज्य के सीएम की ये भाषा हो सकती है, जिसके बाद अब हरियाणा के सीएम ने अपने बयान को लेकर माफी मांग ली है। Manohar Lal Khattar ने कहा कि मैं अपना बयान वापस लेता हूं, मैं समाज में किसी भी तरह की परेशानी को बढ़ावा नहीं देना चाहता। खट्टर ने बयान भी वापस लिया और माफी भी मांग ली। ये लगातार दूसरी बार है जब हरियाणा में सरकार किसानों के आगे झुक गई है। db live ki report.